हेलो मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी का 7 मार्च का सामाजिक विज्ञान का पेपर हो चुका है। यहाँ पे जो पेपर सेट है JD है, यहाँ पे इसका आपको हल बताने वाले हैं, तो आप पूरा हल जरूर देखिए। देखिए पहला खंड अ है, इसमें पहला प्रश्न है कि वियना संधि कब हुई थी। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब जो है बी वाला ऑप्शन सही है, 1815 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न देखिए, हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक महात्मा गांधी जी है, तो इसको आप मिला लीजिए। अगला देखिए आपका रिंड पेस्ट का संबंध है, यानी कि रिंडर पेस्ट का संबंध किससे है? तो एक बीमारी से था, तो ये था आपका मवेशी की बीमारी से, ठीक है, इसका बी वाला ऑप्शन सही कर लीजिए। अगला देखिए गुमास्ता क्या है? तो गुमास्ता कपड़ा व्यवसायी है, यानी कि इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, कपड़ा व्यवसायी। अगला प्रश्न देखिए अब पांचवा नंबर का, गुलामगिरी पुस्तक के लेखक कौन है? तो गुलामगिरी जो पुस्तक के लेखक ज्योतिबा फुले हैं, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला, श्रीलंका स्वतंत्र राष्ट्र कब बना था? तो श्रीलंका जो स्वतंत्र राष्ट्र 1948 ईस्वी में बना था, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही होगा। देखिए भारत में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण हेतु किया गया संवैधानिक प्रावधान क्या है? तो इसमें इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, स्थानीय शासी निकायों को संवैधानिक दर्जा तथा नियमित चुनाव, ये आपका सही होगा इसका सही जवाब। अगला देखिए बी वाला आठवां नंबर का, ठीक है, कि भारत में संविधान की दृष्टि से कौन सा कथन सही है? तो संविधान की दृष्टि से देखा जाए तो आपका बी वाला सही है, अल्पसंख्यकों को उनकी जनसंख्या के अनुरूप प्रतिनिधित्व, ठीक है। अगला प्रश्न मिलाइए आप, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है? तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, लोकतांत्रिक देश भारत है। अगला प्रश्न देखिए 10 नंबर का, कि एक दलीय व्यवस्था बढ़ावा दे, देती है, तो एक दलीय व्यवस्था जो होता है जो बढ़ावा देती है वो लोकतांत्रिक व्यवस्था को बढ़ावा देती है। अगला प्रश्न आप मिला लीजिए, श्वेत क्रांति संबंधित है, तो श्वेत क्रांति जो आपका संबंधित है दुग्ध उत्पादन से है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका सही होगा। सोपान कृषि की जाती है, तो सोपान कृषि आपका कहाँ पे की जाती है? ढाल वाली भूमि पर, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। सोपान मतलब आप लोगों को बताए थे बार बार क्या, सीढ़ी सीढ़ीनुमा खेती, ठीक है, तो इसका कहाँ पे किया जाता है? तो बी वाला सही हो जाएगा, ढाल वाली भूमि पर। हौज खास जलीय निकाय स्थित है, तो हौज खास जो आपका जलीय निकाय है ये स्थित है आपका दिल्ली में, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। सबसे लंबा राष्ट्रीय जलमार्ग क्या है? तो सबसे लंबा राष्ट्रीय जलमार्ग जो है हल्दिया से इलाहाबाद है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका सही होगा। अगला प्रश्न आप मिला लीजिए, भारत में इलेक्ट्रॉनिक राजधानी किसे कहते हैं? तो ये कहते हैं बंगलुरु को, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा आपका। अगला, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उदार बनाने का उद्देश्य क्या है? तो इसका सही जवाब होगा डब्ल्यू टी ओ, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन आप मिला लीजिएगा। 17 नंबर देखिए, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 24 दिसंबर को।
वर्ष 2017 से 2018 में द्वितीय क्षेत्र में कितने प्रतिशत श्रम को रोजगार प्राप्त था? तो ये प्राप्त था आपका 15 प्रतिशत, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देख लीजिए 19 नंबर का कि वर्ष 2019 में भारत में जन्म के समय संभावित आयु कितनी थी? तो ये था आपका 68.8 प्रतिशत, ठीक है। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका सही होगा। अगला 20 नंबर का मिलाइए आप लोग, वर्ष 2012 में भारत के प्रति हजार ग्रामीण परिवारों में कितने प्रतिशत परिवारों के साख का स्रोत व्यवसायिक बैंक था? तो ये कितना था? तो तैंतीस प्रतिशत। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। चलिए सभी मानचित्र वाले सवालों को भी बता देते हैं आप सभी को। ये आप सभी प्रश्न देखे होंगे। चलिए मानचित्र के सवाल को आप देख लीजिए। यहाँ पे यहाँ पे नाइन ए जो है वह जनपद जहाँ चौरी चौरा की घटना हुई थी, तो आपको कहाँ पे भरना था? गोरखपुर बताना था, गोरखपुर, इसलिए कि जनपद पूछा है आपसे, ठीक है। उत्तर प्रदेश में गोरखपुर लिखना था। वह नगर जहाँ जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो ये हुआ था अमृतसर, अमृतसर, ठीक है। वह स्थान जहाँ उन्नीस सौ, देखिए यहाँ सन ध्यान से देख के बताइएगा कि उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में, लाहौर, ठीक है, लाहौर में। वह स्थान जहाँ से सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुआ था, तो असहयोग आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुआ था? तो प्रयागराज से हुआ था, प्रयागराज, ठीक है। वह स्थान जहाँ गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा था, तो ये तोड़ा था आपका डांडी से, ठीक है। सभी प्रश्न आपको कराए थे ये सभी प्रश्न। अब चलिए अगले प्रश्नों को देख लेते हैं। ये देखिए नाइन बी के सभी प्रश्नों को बता देते हैं आप सभी को। यहाँ पे देखिए कि भारत में स्थित एक आणविक ऊर्जा संयंत्र तो चिन्ह द्वारा दिखाना था, तो आप सभी को आणविक ऊर्जा मतलब परमाणु ऊर्जा केंद्र के नाम दो तीन बताए थे आपको, कोई भी दिखा सकते थे। तारापुर दिखा दीजिए, बार बार आप लोग को तारापुर बताते थे, महाराष्ट्र में दिखा दीजिए। इसके अलावा आप कलपक्कम या नरोरा तीनों में से कोई भी दिखाए होंगे तो आपका आंसर सही होगा। उत्तर प्रदेश में स्थित सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क को इस चिन्ह के द्वारा दिखाना था और शहर का नाम भी लिखना था। तो देखिए आप कोई भी लिख लेते, लखनऊ लिख देते, कानपुर लिख देते हैं, ठीक है। ये सब कहाँ पे है? तो आपका यहाँ पे क्या है कि सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क बनाया गया है, तो कहाँ पे लखनऊ, कानपुर भी दोनों में से कोई लिख सकते थे। तमिलनाडु राज्य में स्थित लौह इस्पात संयंत्र को चिन्ह द्वारा शहर के साथ दिखाना था। तो यहाँ पे आप, यहाँ पे तमिलनाडु में आप दिखा सकते लौह इस्पात का सेलम शहर दिखा सकते थे, सेलम, ठीक है, सेलम शहर है। दक्षिण भारत का रेशम वस्त्र उद्योग का एक प्रधान राज्य चिन्ह द्वारा दिखाना था, तो रेशम वाला देखिए कहाँ पे दिखाना था, कर्नाटक दिखा देते आप, कर्नाटक। इसके अलावा तमिलनाडु भी दिखा सकते थे। तो ये सभी आपके जितने भी सवाल थे उसका आंसर आप सभी को बता दिए। आप सभी सवालों को एक बार मिला लीजिए।